Hello students, welcome to the class. और आज हम डिस्कस करेंगे Properties of Vector Addition और ये हमारे chapter number two scalars and vector से रिलेटेड है और ये हमारा लेक्चर नंबर थर्टीन है। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैंने लेक्चर नंबर ट्वेल्व में जो है वो डिस्कस किया था addition of vectors by the geometrical method. मैंने उसके अंदर तीन जो है वो मेथड्स जो है वो आपको बताए थे। तो आइए लेक्चर नंबर थर्टीन को स्टार्ट करते हैं। तो लेक्चर नंबर थर्टीन में हम डिस्कस करेंगे Properties of Vector Addition. तो अगर हम बात करें Properties of Vector Addition में, तो जो उसमें फर्स्ट प्रॉपर्टी आती है वो आती है आपकी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। तो अगर हम इसको वेक्टर एडिशन के ऊपर अप्लाई करते हैं तो हम इसको कह सकते हैं vector commutative law for vector addition. ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पहले वेक्टर्स ड्रा करेंगे और फिर उसके ऊपर हम कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, एक वेक्टर जो है वो बना रहा हूँ और ये हमारा वेक्टर होगा ए। ठीक है, उसके साथ फिर एक और हम वेक्टर जो है वो ज्वाइंट करेंगे और ये हमारा सपोज कर लीजिए वेक्टर क्या है, बी है। ठीक है, अब यहाँ पे देख सकते हैं आपकी ये जो है वो इनिशियल पॉइंट है, ये इसके साथ आप मज़ीद वेक्टर्स जो है वो ज्वाइंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक और वेक्टर इसके साथ ऐड कर रहा हूँ और ये वेक्टर भी इक्वल है बी के, तो इसका जो नाम होगा वो भी बी वेक्टर होगा। और बी के साथ फिर मैं एक और वेक्टर ऐड कर रहा हूँ जो इक्वलेंट है सी के, और इसको भी हम सी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं बिल्कुल लाइन जो है वो निकालूं डायगोनल, तो ये आपकी हो जाएगी रिजल्टेंट वेक्टर, और मैथमेटिकल लैंग्वेज के अंदर इसको हम डायगोनल भी कहते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके पास चार वेक्टर्स हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करें इस वेक्टर की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट जो हमारा वेक्टर है वो ए है, इसके साथ हम ऐड कर रहे हैं बी वेक्टर। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा रिजल्ट रिजल्टेंट होगा वो इक्वल हो जाएगा A vector plus the B vector के। ठीक है, उसके अलावा अगर आप दो और वेक्टर्स देखेंगे तो यहाँ पे फर्स्ट जो वेक्टर है वो आपका बी है, उसके साथ ऐड हो रहा है आपका सी वेक्टर। ठीक है, तो यहाँ पे आपका यहाँ पे जो रिजल्टेंट है वो इक्वल हो जाएगा बी प्लस ए, क्योंकि यहाँ पे हमने बी फर्स्ट इसलिए लिखा है क्योंकि इसकी इनिशियल जो वेक्टर है वो बी है। तो ये अगर हमारी इक्वेशन वन है और ये हमारा जो इक्वेशन है वो टू है, तो हम इन दोनों इक्वेशन को क्या कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं। तो हमारी जो इक्वेशन हो जाएगी वो ये हो जाएगी A vector plus the B vector, ये इक्वल हो जाएगा B vector plus the A vector. तो आप देख सकते हैं ये आपका कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी का ही फार्मूला है। तो ये आपका क्या हो रहा है, प्रूव हो रहा है। अगर हम इसको न्यूमेरिकल वैल्यूज़ पुट करके प्रूव करें तो वो भी आपके प्रूव हो जाएंगे। अगर हमारा ए वेक्टर जो है सपोज कर लीजिए वो इक्वल है थ्री यूनिट्स के, ठीक है, और जो हमारा बी वेक्टर है सपोज कर लीजिए वो इक्वल है फाइव यूनिट्स के, तो अगर हम इनके अंदर वैल्यू पुट करें, ए की जगह पे थ्री प्लस बी फाइव हो जाएगा, बी की जगह पे फाइव प्लस थ्री, ये तो आपको पता है, यहाँ पे भी आपका आंसर आ जाएगा एट और यहाँ पे भी आपका आंसर आ जाएगा एट। तो ये दोनों प्रॉपर्टीज़ क्या हो रही हैं, कम्यूटेटिव जो है वो आपकी प्रूव हो रही हैं, ठीक है। उसके बाद हम जाते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी पे, that is associative law for vector addition. Means हम एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को भी Vector Addition के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, फिगर ड्रा करेंगे ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए, ठीक है। तो फिगर हम किस तरीके से बनाएंगे, यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको ड्रा करेंगे थ्रू दी डायग्राम। तो यहाँ पे हम क्या लेंगे, एक वेक्टर लेंगे, तो ये आपका वेक्टर हो जाएगा ए, और इसके साथ एक और वेक्टर ऐड करेंगे बी वेक्टर, ठीक है, और इसके साथ एक और वेक्टर ऐड करेंगे, ये वेक्टर हो जाएगा आपका सी वेक्टर, ठीक है। और ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा आपका रिजल्टेंट, ये सी वेक्टर हो गया और ये आपका हो गया रिजल्टेंट, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे अगर मैं एक लाइन निकालूं इमेजिनरी, तो यहाँ पे आप ये ए एंड बी जो है वो सेपरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपका सम हो जाएगा रिजल्टेंट का वो इक्वल हो जाएगा ए प्लस बी, ये दोनों ऐड हो जाएंगे और प्लस हो जाएगा इसमें जो है वो आपका सी वेक्टर। तो यहाँ पे आपका जो रिजल्टेंट होगा वो इक्वल हो जाएगा ए प्लस बी, क्योंकि हम ये दोनों वेक्टर आपस में ऐड कर रहे हैं, प्लस द सी वेक्टर, ठीक है, प्लस द सी वेक्टर। तो ये आपकी बन जाएगी फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें, मैं इस लाइन को अब करता हूँ रिमूव, ठीक है, ताकि आपको अच्छे तरीके से जो है वो समझ में आ जाए, ठीक है। तो मैंने इसको क्या कर दिया, रिमूव कर दिया।
तो आप जो दूसरी फिगर बनाएंगे वो कुछ इस पैटर्न से बनाएंगे कि अब आप ऐड करेंगे बी एंड सी को, यहाँ से लाइन निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका रिजल्टेंट होगा वो इक्वल हो जाएगा B plus C, B plus C, उसके साथ जो है वो आप ऐड करेंगे ए वेक्टर, ये आपकी इक्वेशन हो जाएगी टू। तो जब आप दोनों इक्वेशंस को कंपेयर करेंगे तो आपके जो वैल्यूज़ आएंगे वो ये आएंगे। पहले हम फर्स्ट इक्वेशन के वैल्यूज़ लिखते हैं रिजल्टेंट के, वो आ जाएंगे A plus the B vector plus the C vector, और ये इक्वल हो जाएगा B vector plus C vector plus the A vector, ठीक है। तो ये आपका जो फार्मूला है ये शो कर रहा है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को, ठीक है। और आप ये देख सकते हैं कि vector addition में ये जो है हम अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ग्राफिकल ये क्या हो रहा है, प्रूव हो रहा है, ठीक है। तो आज हमारा बिल्कुल ही छोटा लेक्चर था, सिंपल लेक्चर था, ये आज यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास के अंदर हम नेक्स्ट जो है वो टॉपिक को डिस्कस करेंगे।